नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, आज का जो ये एपिसोड है ये उन लोगों के नाम है जो मुझे ट्विटर पर डीएम भेजते रहते हैं या कभी फेसबुक पे मैसेज डालते हैं, कभी व्हाट्सएप कहीं से मेरा नंबर निकाल कर मुझे व्हाट्सएप मैसेज भी भेजते हैं। ये पूछते हैं कि अभी स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना चाहिए या नहीं। आज उसी का हिसाब लगाएंगे कि क्या स्टॉक मार्केट पिछले साल के तरह ऊपर जाएगा या नीचे भी जा सकता है, या इस वक्त आपको थोड़ा सा केयरफुल होना या नहीं, इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। दोस्तों, कुछ हफ्ते पहले मैंने एक एपिसोड किया था कि जब हमारे देश की इकोनॉमी उल्टी तरफ जा रही है, मतलब रिवर्स में जा रही है, उस वक्त स्टॉक मार्केट ऐसे ऊपर कैसे चला गया, क्यों मार्च के बाद, मार्च के बीचों बीच लगातार स्टॉक मार्केट ऊपर गया और जिन्होंने वहां पर पैसे लगाए थे उनके बहुत सारे ढेर सारे पैसे हो गए। लोग कहते हैं इसका कारण यह है कि स्टॉक मार्केट में और असली इकोनॉमी में कोई लिंक नहीं होता है। असली इकोनॉमी चाहे जहां भी जाए, स्टॉक मार्केट ऊपर जाता है नीचे जाता है, इसका कोई मतलब नहीं बनता है। जी नहीं, ये असल सही बात नहीं है। स्टॉक मार्केट ज़्यादातर दो कारणों से ऊपर जाता है और उसका एक सबसे बड़ा कारण है जब कंपनियां जो स्टॉक मार्केट में हैं उनका मुनाफा बढ़े, यानी कि उनका प्रॉफिट बढ़े। जब उनका प्रॉफिट बढ़ता है तो क्या होता है, स्टॉक का दाम भी बढ़ता है। क्यों? क्योंकि जब हम शेयर कहते हैं, आपके पास अगर एक शेयर है तो आप उस एक शेयर के मालिकाना हकदार बने, मतलब आप कंपनी के एक शेयर के मालिक हैं, एक तरह से आप कंपनी के एक मालिक हैं। इसलिए कंपनी अगर मुनाफा करे तो उस मुनाफे पर आपके पास वो एक शेयर का हक है और इसलिए स्टॉक ऊपर जाता है, शेयर प्राइस ऊपर जाता है जब कंपनियां ज्यादा प्रॉफिट करती हैं। और पिछले साल प्रॉफिट कंपनियों का रिकॉर्ड लेवल पर गया है, कम नहीं हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि देश में जो हमारे देश की इकोनॉमी है वो 10% धस गई है, लेकिन जो कंपनियों का प्रॉफिट है वो कई गुना बढ़ गया है। क्यों बढ़ा है? क्योंकि हमारे देश में जब ये लॉकडाउन हुआ और उसके कोविड के चलते इकोनॉमिक क्राइसिस आया, दुनिया भर भर में मंदी छाई, तो हमारे देश में भी खरीदार कम हो गए, लोगों की नौकरियां गई, पे कट हो गया, सैलरी कट हो गया, कहीं पे इंक्रीमेंट मिला, तो क्या हुआ, लोगों ने चीज़ें कम खरीदे। इसका मतलब क्या है, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उनका सेल्स कम हो गया।
उन वो जो बेचते हैं वो कम हो गया। तो आप कहेंगे अगर आप कम बेचेंगे तो मुनाफा भी कम होना चाहिए। जी नहीं, मुनाफा तब कम होगा अगर आप कम बेच रहे हैं लेकिन आपका खर्चा उतना ही उतना है या आपका खर्चा बढ़ गया है। कंपनियों का क्या हुआ, क्योंकि दुनिया भर में रिसेशन था, दुनिया भर में मंदी थी, तो जितने भी जो भी कच्चा माल कंपनियां खरीदते हैं, कच्चा माल को इस्तेमाल करके मशीन में चीज़ें बनाते हैं, या जो कंपनियां सेवाएं हम लोगों को देते हैं वो भी इलेक्ट्रिसिटी चलाते हैं, ऑफिस चलाते हैं, ईंधन उनका पेट्रोल डीजल का खर्च होता है, ये सब खर्च कम हो गए क्योंकि दुनिया भर में कच्चे माल का दाम घट गया। जब ये कम हो गए तो कंपनियों का एक बड़ा खर्चा कम हो गया। दूसरा खर्च क्या होता है कंपनियों का, वो है जो मजदूरी देते हैं, वेतन देते हैं, वो भी पिछले साल बढ़ा नहीं, यानी कम हुआ। इसका मतलब है कंपनियों का बिक, की बिक्री तो कम हो गई, साथ में उनका खर्च भी कम हो गया। इससे क्या हुआ, पिछले साल उनकी प्रॉफिट बढ़ गई। और जब कंपनियों का प्रॉफिट बढ़ा तो इसका क्या मतलब है कि शेयर मार्केट में भी उन कंपनियों का शेयर का दाम बढ़ गया। अब दूसरा एक कारण होता है शेयर का दाम बढ़ने का, और उसे कहा जाता है लिक्विडिटी, यानी कि मार्केट में कितना पैसा आ रहा है। अब क्या हुआ है कि जब आप सोचिए कि बैंक में आप आ, मेरे माता पिता बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसा रखते थे क्योंकि 80 के दशक में काफ़ी सारा इंटरेस्ट रेट मिलता था। धीरे धीरे इंटरेस्ट रेट 10-12 परसेंट से जाकर जीते जीते नीचे नीचे आते आते अब साढ़े पाँच परसेंट के आसपास, साढ़े पाँच छः परसेंट के आसपास आ गया है इंटरेस्ट रेट फिक्स्ड डिपॉजिट पे। और अगर आप उसको जब निकालेंगे आपको टैक्स देना पड़ेगा। आप अगर स्टॉक मार्केट में पैसा लगाएंगे तो टैक्स कम होता है, कैपिटल गेन्स टैक्स जिसको कहते हैं वो नॉर्मल टैक्स से कम होता है। तो इसमें क्या होता है कि लोग सोचते हैं कि यहां से तो साढ़े पाँच परसेंट मिल रहा है, टैक्स भी देना पड़ रहा है, अगर मैं स्टॉक मार्केट में डालकर मुझे सात आठ परसेंट रिटर्न हो जाए और टैक्स भी कम है तो वही अच्छा है। यानी पैसा स्टॉक मार्केट के तरफ जाने लगता है। और जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट कम होता है लोग क्या करते हैं कि लोन लेकर भी स्टॉक मार्केट में पैसा लगा देते हैं, यानी कि पैसों का एक बाण आ जाता है स्टॉक मार्केट में। और जब ज़्यादा पैसा आता है लोगों के पास, लोग खरीदने लगते हैं स्टॉक। अगर मार्केट में एक कंपनी के एक लाख शेयर हैं और खरीदार सिर्फ सत्तर हज़ार के हैं तो क्या होगा कि मार्केट में आसानी से आपको शेयर मिल जाएगा, उसका दाम भी घट जाएगा। लेकिन अगर उस एक लाख शेयर को खरीदने वाले एक लाख दस हजार लोग आ जाए तो क्या होगा, चाहे उस कंपनी का प्रॉफिट बढ़े ना बढ़े, उस कंपनी के शेयर की मांग बढ़ जाएगी और वो भी दाम बढ़ जाएगा। यानी कि दो चीजें, एक तो कंपनी की का मुनाफा बढ़े और दूसरा है कंपनी के शेयर के लिए मांग बढ़े, क्योंकि लोगों के हाथ में पैसा तरल तरीके से आ रहा है। वो बैंक से उठाकर स्टॉक मार्केट में डाल रहे हैं, म्यूचुअल फंड बंद करके खुद पैसा डाल रहे हैं और बैंक से लोन लेकर भी बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर पैसा लगा रहे हैं। तो ये एक बड़ा कारण था पिछले साल बढ़ने का।
अब मुझे सवाल लोग पूछते हैं, आपका तो जो सच बात है भैया, गाड़ी आपकी छूट गई थी पिछले साल, आपने पैसे नहीं लगाए। अगर आपने पिछले साल पैसे लगाए होते तो ठीक है, आपका अच्छा खासा रिटर्न होता। तो सवाल ये है कि क्या इस वक्त लगाना चाहिए या नहीं। पहली बात मैं सभी दर्शकों को बता देता हूं जो मुझे ये सवाल पूछते हैं कि ऐसा सवाल सिर्फ उन्हीं लोगों से पूछिए जो सेबी रजिस्टर्ड हो, जिनके पास सेबी का रजिस्ट्रेशन हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आप किसी बैंक में जाकर किसी से मत पूछ लीजिए, वो बोलेंगे आप इस स्टॉक पे लगा दीजिए, या आपको फोन आएगा कि भाई साहब आपको तुरंत पैसे मिल जाएंगे, आप इस स्टॉक पे लगाइए। ये सब मत कीजिए। आपके पड़ोसी आपको कहेगा ये स्टॉक चल रहा है, इस सब मत कीजिए, क्योंकि इसमें आप पैसा बन भी सकता है, लेकिन ज़्यादातर टाइम पे क्या होता है, एंड में जाके आधे लोगों से ज़्यादा का घाटा होता है। तो आप सिर्फ सेबी रजिस्टर्ड जो लोग हैं उन्हीं की सलाह लीजिए और किसी से नहीं है। मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं, इसलिए स्टॉक कौन सा खरीदना है मुझसे मत पूछा कीजिए, मैं बताऊंगा भी नहीं, मैं बता भी नहीं सकता। दूसरी बात यह है कि आपको देखना पड़ेगा कि अगर स्टॉक मार्केट ऊपर गया है, क्या कंपनियों का मुनाफा बढ़ता रहेगा। इसका एक मैं आपको बता सकता हूं क्योंकि ये जनरल इकोनॉमिक्स है। आप देखिए कि दुनिया भर में कोविड खत्म हो रहा है, हमारे देश में कोविड का सेकेंड वेव चल रहा है और कहा जा रहा है कि जून जुलाई तक चलेगा। इसका मतलब है कि साल का आधा लगभग निकल जाएगा जब तक ये खत्म होगा, क्योंकि हमारे देश में वैक्सीनेशन भी अगले साल के मार्च अप्रैल से पहले सबको नहीं मिलने वाला है। बाकी देशों में बहुत जल्दी हो रहा है, बड़े-बड़े जो इकोनॉमी है या चीन भी आप ले लीजिए, तो जब उनकी मांग बढ़ रही है, जब उनका कोविड कम हो रहा है, तो वो फिर मार्केट में जाएंगे, रेस्टोरेंट में जाएंगे, चीज़ें खरीदेंगे, ऑफिसें खुल जाएंगी, उत्पादन बढ़ जाएगा। तो जब वो होगा तो क्या होगा, जो कच्चे तेल की, कच्चे माल की मांग है, चाहे उसमें कच्चा तेल भी शामिल हो, वो बढ़ जाएगा और वो बढ़ने लगा है। यानी कच्चे माल के दाम बढ़ रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं। और कच्चे माल का यानी जो रॉ मटेरियल जिससे चीज़ें बनते हैं, उनकी मांग बढ़ेगी तो उनके दाम बढ़ जाएंगे और उससे हमारे देश के जो कॉर्पोरेट हैं वो भी नहीं बच सकते, उनका भी खर्च बढ़ेगा, उनका भी खर्च बढ़ेगा। लेकिन अगर लॉकडाउन चलता रहा, नौकरियां गई, सैलरी कट, ये सब होता रहा, तो हमारे देश में खरीदारों की मांग कम हो जाएगी। यानी कॉर्पोरेट का खर्चा बढ़ेगा लेकिन वो दाम नहीं बढ़ा पाएंगे और उनकी जो टोटल सेल्स है वो नहीं बढ़ेगी। पिछले साल सेल्स घट गया लेकिन खर्चा और भी ज्यादा घटा। इस साल सेल कम हो सकता है लेकिन खर्चा बढ़ सकता है, यानी मुनाफा जो है, मुनाफे पर प्रेशर आ सकता है इस साल, ये आप याद रखिए। तो अगर मुनाफा कम हो गया तो क्या होगा कि कंपनियों के शेयर का दाम पर असर उसका पड़ सकता है। हाँ, इससे एक चीज जरूर साथ में मैंने कहा था कि कितना ज्यादा पैसा मार्केट में आ जाए। अगर बाहर से डॉलर बहुत सारा आ जाए, बाहर से विदेशी देशों से, कि चाहे खरीद लो अभी सस्ता है खरीद लो, यू इंडिया का स्टॉक मार्केट में खरीद लो, तो फिर स्टॉक प्राइस बढ़ता रहेगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है आपको बिल्कुल अपना दिमाग ठंडा रख के इस वक्त तय करना कि पैसे लगाना या नहीं। सलाह लीजिए जो सेबी रजिस्टर्ड है या अपने जो जो रजिस्टर्ड एडवाइज़र होते हैं उनसे सलाह लेना चाहते हैं लीजिए, या म्यूचुअल फंड में डालिए पैसा। हाँ, ये एक चीज़ याद रखिएगा कि स्टॉक मार्केट म्यूचुअल फंड में आप पैसा लगाएंगे तो अगले एक साल की मत सोचिए, पाँच छः साल की सोचिए, दस साल की सोचिए। एक बार में अगर आपके हाथ में पैसे आए सारा पैसा मत लगाइए, धीरे धीरे लगाइए, अगले एक साल में थोड़ा थोड़ा करके लगाइए। मार्केट अगर गिर गया तो ज़्यादा लगाइए, मार्केट ऊपर हो गया तो थोड़ा कम लगाइए। इसी तरीके से लोग पैसा लगाते हैं और लॉन्ग रन में स्टॉक मार्केट से उनका रिटर्न ज़्यादा आता है, क्योंकि सभी देशों में इसी तरीके से स्टॉक मार्केट के फेवर में सारा टैक्स का लॉ बना हुआ है, तो स्टॉक मार्केट ऊपर जाता है, बैंक से बेहतर रिटर्न आपको देता है। एक साल में नहीं लेकिन पांच साल में आप एवरेज लेंगे तो वैसा होता है। लेकिन इसीलिए मैं कह रहा हूं कि थोड़ा ध्यान लगाइए। आपके पड़ोसी ने आपको बोल दिया कि अरे लगा दो यार, पिछले साल तो मेरे पैसे डबल हो जाए, ऐसे मत भागिए। इस वक्त थोड़ा ध्यान बरतिए, थोड़ा सा केयरफुल होइए, क्योंकि हमारे देश में बाकी देशों की तुलना में इकोनॉमी का हाल थोड़ा सा बुरा हो सकता है। आज का एपिसोड यहीं तक।